एक्सेस स्पेसिफायर मेंबर्स होते हैं जो पूरे प्रोग्राइम में कहीं पर भी एक्सेसिबल होते हैं फिल्गाइम हएं इसाइड लिए अगी बनेद फूरे अभी भी आउटसाइड को access नहीं किया जा सकते हैं। तीसरी चीज है protected, accessible in the same class, यानि कि जिस class के ने declare किया गया है, उसी class में और child class में, यानि कि ये उस class में तो use किये ही जा सकते हैं, जहां पर वो declare किये गए हैं, as well as, ये child class में भी discuss किया जाते हैं। otherwise वो और किसी class में accessible नहीं है, कहीं पर भी outside accessible नहीं है। तो ये तो हुआ है, इसका आप example देख लेते हैं, कि ये program का example कैसे काम कर रहा है। तो हमने यहाँ पर एक program बनाया, इस program में देखिए हमने दो variables बना दिये हैं, दो तीन variable बनाये हैं, पहला बनाया है A, दूसरा बनाया है B, और तीसरा बनाया है C, A को declare किया है हमने private, B को declare किया हमने protected, और C को declare किया हमने private, public, अब देखिए, यहाँ पर हमने main मनाया, इस main के अंदर demo class, जो हमारी class है, इस class का नाम है demo, उसका हमने object बनाया M, तो M.A is equal to कर दिया 10, M.B is equal to कर दिया 20, M.C is equal to कर दिया 30, और हम M को भी display करा रहे हैं, B को भी display करा रहे हैं, और C को भी display करा रहे हैं, पहला A, B, C, तीनों को display करा लिया, अब बात यहाँ पर आती है, कि हमने पीछे क्या सीखा, private members cannot be accessible outside the class, protected members cannot be accessible outside the class, and public members can be accessible anywhere in the program, तो यहाँ पर हमारे पास जो main है, हमने तो यहाँ पर सभी accessible कर लिए, तो कौन से accessible हैं, और कौन से नहीं हैं, यह हमें देखना है, तो देखिए, यहाँ पर हमने not accessible, और accessible के case दिखा है, तो यहाँ पर जो M.A है, यह not accessible है, अगर प्रोग्राम को compile करेंगे, तो यह देगा कि A is not accessible, दूसरा B, B भी not accessible है, क्योंकि यह protected है, A private है, इसलिए accessible नहीं है, B protected है, इसलिए यहाँ main में accessible नहीं है, दूसरी चीज C, C accessible है, क्योंकि C public है, C को आप access कर सकते हैं, असानी से, तीसरी चीज, M.A, जब हम उसको display करा रहे हैं, यह भी accessible नहीं है, M.B, यह भी accessible नहीं है, लेकिन M.C, यह accessible है, जैसा कि हमने पीछे सीखा, कि public member कहीं पर भी accessible है, तो public member तो accessible हैं, यहाँ बर, लेकिन private और protected members, outside the class, accessible नहीं है, अब अगर हम main function, जो demo class है, demo class के अंदर कोई हम member function बना दे, उसके अंदर हम A, B, C, तीनों को use कर सकते हैं, A, B को तो इसलिए use कर सकते हैं, क्योंकि वो private और protected हैं, लेकिन हम इस class के बाहर, इसे use नहीं कर सकते हैं, तो दूसरा program बनाया, इसके अंदर हमने क्या किया, same वही चीज लिए, वही data बनाया A, B, C, जो कि private, protected और public है, लेकिन अब हमने क्या करा, एक display function है, उसके अंदर हमने इसको access किया, और उस function को, इस display के अंदर access कर लेते हैं, लेकिन ये भी यहाँ पर accessible नहीं है, ये भी accessible नहीं है, और ये भी accessible नहीं है, चाए private member है, तो ये outside the class accessible नहीं है, तो देखिए, हमारे पास, these are not accessible, because these are the private and protected member, cannot be accessible outside the program, अब यहाँ पर देखिए, हमने class बनाई है demo, और demo के अंदर, same वही variable A, private बना दिया, B, protected बना दिया, और C को public बना दिया, ठीक है, अब यहाँ पर एक member function डिक्लेर किया, जिसका नाम है show, और show के अंदर A के value assign कर दी, B की भी value assign कर दी, C की भी value assign कर दी, और इन तीनों को display भी गरा दिया, तो यहाँ पर, क्यूंकि ये member function है, show जो है, एक class का member function है, तो यहाँ पर तीनों के तीनों accessible है, private member भी accessible है, और public member भी accessible है, public member तो आपको पता ही है, anywhere accessible है, तो यहाँ भी accessible है, बाहर भी accessible है, लेकिन A और B बाहर accessible नहीं है, जैसे कि आपने पिछले program में देखा, अब हमने क्या किया, इसके अंदर demo का एक object बना दिया, D, और D.show को call कर लिया, show आसानी से call हो जाएगा, यूकि show जो है, public area में आ रहा है, तो show जो function है, वो एक public function है, तो directly हम यहाँ पर access कर लेंगे, तो इसका output अराम से, A, B और C की value डिस्पले हो जाएगी, तो यहाँ पर यह दोनों के दोनों, तीनों के तीनों accessible हैं, A, B, B और C, B, तो thank you so much for watching our video.